Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि जो पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन की डिफरेंट प्रिंसिपल की पोस्टें निकली हैं फॉर ग्रुप ए, उसका आप ऑनलाइन कैसे रजिस्टर करेंगे। इसका पूरा मैं प्रोसेस आपको इस वीडियो में प्रोवाइड करूंगा, including corrections plus fees pay plus other जो भी मोड्स वगैरह होते हैं फॉर रजिस्ट्रेशन के। तो उसके लिए वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि अगर आप फर्स्ट टाइम हमारे YouTube चैनल पर विजिट कर रहे हैं, ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करेगा, इंक्लूडिंग बेल आइकन पर क्लिक करेगा फॉर फ्यूचर अपडेट्स। चलिए स्टार्ट करते हैं पूरा प्रोसेस। PPSC की ऑफिशियल वेबसाइट पर आप जाएंगे, जाने के बाद ओपन एडवर्टाइजमेंट पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर जाने के बाद आपके सामने ये इंटरफेस आ जाएगा। ये डिफरेंट पोस्टें निकली हैं। थ्री ट्वेंटी इंस्पेक्टर की पोस्टों का कैसे अपने अप्लाई करना है, इसका मैंने वीडियो पहले से अपलोड किया। आज की वीडियो में आपको बताऊंगा प्रिंसिपल की पोस्ट के लिए कैसे आप अप्लाई करेंगे। यहाँ पर अप्लाई व्यू का लिंक बना है, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने ये नेक्स्ट पेज आ जाएगा। नीचे जाएंगे, यहाँ पर आपको अप्लाई ऑनलाइन का लिंक मिलेगा, इसके ऊपर आप क्लिक कर देंगे। जब आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे, आपके सामने यहाँ पर नेक्स्ट पेज ओपन होगा, जिसमें आपको यहाँ फाइव जो यहाँ पर डिफरेंट मॉड्यूल्स हैं वो यहाँ पर फिनिश करने होंगे। सबसे पहले पोस्ट के लिए सिलेक्ट करेंगे, फिर यहाँ पर कैंडिडेट का नाम चूज़ करेंगे। इसको बड़े ही ध्यान से फिल करना है, इसमें गलती वगैरह मत करिएगा, इनकी करेक्शंस वगैरह नहीं होती। उसके बाद मदर, फादर और कैंडिडेट नेम के बाद यहाँ पर आपको चूज़ करना होगा डेट ऑफ बर्थ बच्चे का, जो भी उनका डेट ऑफ बर्थ है। उसके बाद यहाँ पर मंथ और यहाँ पर डेट चूज़ करनी होगी, तो ये हमने चूज़ कर ली। उसके बाद जो भी एज होगी इनकी यहाँ पर आ जाएगी। उसके बाद आपको जेंडर चूज़ करना होगा, मेल है, फीमेल है, ट्रांसजेंडर है या सोन, मैरिड है या अनमैरिड है कैंडिडेट, उसके अकॉर्डिंग सेलेक्ट करना होगा। ईमेल आईडी फिल करनी होगी। ये चीज़ें बड़े ही ध्यान से आपने करनी है, मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ। इनका करेक्शन पैनल नहीं होता, उसके लिए आपको बोर्ड जाना पड़ता, बोर्ड में जाकर भी आपका सोल्यूशन हो, ये परमानेंट नहीं है। तो यहाँ पर क्लिक फिल करके नेक्स्ट करेंगे। उसके बाद आपको एड्रेस फिल करना होगा, तो यहाँ पर हम एड्रेस फिल कर लेते हैं। जो भी आपकी डिस्ट्रिक्ट वगैरह है वो आप फिल कर लीजिए। स्पेलिंग वगैरह का थोड़ा ध्यान रखिएगा। और यहाँ पर फ़ोन नंबर देते हैं। जो भी आपको प्रॉब्लम आती है आप मुझसे इस नंबर पर कॉन्टैक्ट करके, कॉन्टैक्ट मी टू से व्हाट्सअप करके अपनी प्रॉब्लम का सोल्यूशन ले सकते हैं। अगर परमानेंट और कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस सेम है तो यहाँ पर क्लिक करेंगे, अगर डिफरेंट है दोनों में अलग अलग फिल करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट करेंगे। जब नेक्स्ट करेंगे, ये देखिए बेसिक और कॉन्टैक्ट डिटेल्स हमारी फिल हो गई हैं। अब कैटेगरी अप्लाई करनी है, कौन सी कैटेगरी है, हमारी कैटेगरी जनरल है। एज रिलेक्सेशन की कैटेगरी ज़रूरी नहीं है, तो यहाँ पर सबसे पहले हम जनरल चूज़ कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर भी जनरल आएगी, बाकी जो आपकी कैटेगरी उसके अकॉर्डिंग आएगा। जो फीस है जनरल की फिफ्टीन हंड्रेड है, अकॉर्डिंग टू कैटेगरी इनकी फ़ीस होती है। एक्स सर्विसमैन कोटा है आपका तो उसके अकॉर्डिंग येस नो कर दीजिए, हमारा नहीं है तो हम नेक्स्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको डिटेल ऐड करनी होगी। टॉप पर जाएंगे, आपने कौन से ईयर में एग्ज़ामिनेशन आपका पास किया टेंथ का, तो वो हम यहाँ पर फिल कर देंगे। टोटल मार्क्स आपके कितने थे और उसमें से आपने कितने मार्क्स सिक्योर किए।
उसके बाद नेम ऑफ द बोर्ड, कौन से बोर्ड से आपने पास किया वो बोर्ड लिखेंगे, जैसे C B S E, I C S E, Punjab school education board. Graduation आपने 55% से पास होनी चाहिए, स्पेशली फॉर आपका जो जनरल कैटेगरी के हैं। उसके बाद ईयर ऑफ पासिंग, जिस ईयर में आपने पास किया, टोटल आपके मार्क्स कितने थे, मतलब टोटल कितनों में से आपके कितने मार्क्स आए वो आप लिखेंगे। कौन सा बोर्ड था वो परसेंटेज ऑटोमेटिक हो जाएगी। Name of the university board P U, P U means Punjab university. Associate professor with a total experience आपका 15 ईयर्स होना चाहिए एज़ पर एडवर्टाइजमेंट आपका है, अगर है तो यस कर दीजिए, अगर नहीं है तो नो कर दीजिए। फिलहाल आपका यस आएगा इसमें। उसके बाद आपका एक्सपीरियंस कितने ईयर्स का है वो हमने फिल कर दिया। Have you, do you have P H D and minimum score in sworn, फिलहाल हमारा नहीं है, इसके लिए नो करेंगे। एटलीस्ट 15 ईयर का इसमें एक्सपीरियंस मांगा गया है फॉर प्रिंसिपल पोस्ट। एक्सपीरियंस किसमें है तो हम यहाँ देते हैं डीएवी में। Name of the organisation DAV, DAV. Joining date आपकी कौन सी है, तो आपका देखिए 15 ईयर्स है, उसके अकॉर्डिंग आपका होना चाहिए। तो जैसे चलिए हम यहाँ पर दे लेते हैं, मैं एस्टीमेट के हिसाब से दे रहा हूँ, आपने इसको बड़े ही ध्यान से फिल करना है। तो यहाँ से हम 2005 से दे रहे हैं, सोन से डेट मैंने एस्टिमेटेड डाली और release date, select the date for current working, जो आप करंट वर्किंग अभी कर रहे हैं। तो मैं इसमें आज जैसे है 13, तो मैं 13 ही चूज़ कर लेता हूँ। टोटल एक्सपीरियंस 16 ईयर्स हो गया। इसको बड़े ही ध्यान से करना है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में आपका 10th पास होना ज़रूरी है, तो यहाँ पर बाय डिफ़ॉल्ट यस है। सिख माइग्रेंट है या नहीं उसके अकॉर्डिंग आपने क्लिक करना है। नेक्स्ट कर दिया। उसके बाद आपका ये आप गवर्नमेंट सर्विस में हैं या नहीं है उसके अकॉर्डिंग येस नो येस नो करना है। कोर्ट केस तो नहीं चल रहा, बाकी सबको ये ऑप्शन आपका येस आएगा। डू यू पोजेसेस ऑन, इनका जो मोड है वो इनका ऑफलाइन होता है, मतलब कि आपको चलान इनका करना पड़ता है। पासवर्ड आपको देना होगा। पासवर्ड में आपके स्मॉल, कैपिटल और कुछ स्पेशल सिंबल्स होने चाहिए। मैं मैंने पासवर्ड सेट कर दिया। उसके बाद कैप्चा दिया गया। ये जो कैप्चा है इसको मैं एज it is fill कर देता हूँ जैसा दिया गया। उसके बाद अगर आपने कोई चेंजेस वगैरह करना है यहाँ से प्रीवियस डिटेल पर क्लिक करके चेंजेस कर सकते हैं। कैप्चा नहीं समझ लग रहा यहाँ से कैप्चा चेंज कर सकते हैं। अगर सब कुछ डन है यहाँ पर सबमिट कर दीजिए, ओके कर दीजिए। याद रखिए मेल आईडी और जो आपका फ़ोन नंबर है सही होना चाहिए। एंटर क्वालिफिकेशन डिटेल्स, इसमें प्रॉब्लम आ रही है तो हम यहाँ से क्वालिफिकेशंस में जाते हैं बैक। यहाँ से अब देखिए गलती हमसे क्या हुई, ग्रेजुएशन की डिटेल तो हमने यहाँ पर लिख दी, लेकिन उसको हमने ऐड भी करना है यहाँ से। ये देखिए you are not eligible as the do you have P H D, जैसे पी एच डी डिग्री मांगा गया तो हम पी एच डी डिग्री डमी के लिए हम यस कर देता हूँ। पी एच डी डिग्री कंपलसरी है इसमें, इन्होंने कहा भी है। uh, तो इसमें मैं इसको क्लिक करके ऐड कर देता हूँ। अब देखिए जो एरर आ रहा था वो एरर डिसअपियर हो गया। आपने ऐड करना तभी आपका ये डाटा यहाँ स्टोर होगा। तो सब कुछ डन है, यहाँ से मैं नेक्स्ट करूँगा। P H D plus fifteen years experience compulsory है। पासवर्ड हम फिर से सेट करते हैं।
ये बड़े ही ध्यान से आपने चीज़ें करनी है और प्रिंसिपल की पोस्ट के लिए आपको काफ़ी ज़्यादा नॉलेज चाहिए, नॉलेज कह रहा हूँ सॉरी, हाई डिग्री चाहिए। जैसे आपके सामने मैंने ये आप किया है, जैसे आपकी फिफ्टीन ईयर की एक्सपीरियंसिंग होनी चाहिए, प्लस आपका पीएचडी होनी चाहिए, तो ये सारी चीज़ें आपकी होनी चाहिए। तो उसके अकॉर्डिंग मैं यहाँ पर नेक्स्ट फिल कर देता हूँ डिटेल्स, कैप्चा, और फिर हम सबमिट करते हैं, ओके कर देते हैं। जब ओके करेंगे एंटर एक्सपीरियंस डिटेल, यहाँ पर एक्सपीरियंस डिटेल में कुछ चेंजेस वगैरह रह गए हैं। क्वालिफिकेशन में हम फिर से गए, देखिए जो भी आपके प्रॉब्लम है फॉर्म में तो वो आपने करना है। ग्रेजुएशन हमने ऐड कर दिया, एक्सपीरियंस भी हमें यहाँ से ऐड करना होगा, हमने ऐड नहीं किया। जो भी आप स्टेप करेंगे उसको ऐड करना ज़रूरी है, अगर नहीं करेंगे तो आपका सेम एरर आएगा जो यहाँ पर आया था। तो इसको भी मैं यहाँ से ऐड कर लेता हूँ। तो ये हमारा एक्सपीरियंस ऐड हो गया, ऊपर हमारी डिटेल ऐड हो गई, और यहाँ पे टेंथ की डिटेल में ऐड का क्या ऑप्शन नहीं है। तो याद रखिएगा आपने ऐड ज़रूर करना, अगर नहीं करेंगे तो आपका फॉर्म सबमिट नहीं होगा, उसमें एरर आएगा। तो फिर से मैं पासवर्ड सेट कर देता हूँ जो हमने सेट किया था, इसको बड़े ही ध्यान से सेट करना और याद रखना है। आ, अब कैप्चा सेट करेंगे हम, जैसा कैप्चा दिया गया है कैपिटल में वैसे ही आपने फिल करना है। तो उसको फिल करके मैं यहाँ सबमिट पे क्लिक कर देता हूँ, ओके कर देता हूँ। ओके करने के बाद अगर फॉर्म में मेरा फिर से कोई एरर हुआ, जैसे पहले हमारा आ, था कि मैंने जो ग्रेजुएशन की डिटेल थी वो ऐड नहीं की थी, दूसरे में एक्सपीरियंस ऐड नहीं किया था, तो ये चीज़ें अगर आपकी आ, नहीं होंगी फिर तो आपका एरर शो करेगा। अगर सब कुछ डन है तो ये देखिए हमारा नेक्स्ट पेज आएगा जिसमें हम नीचे जाएंगे तो यहाँ पर हमें ये आ, मिल गया हमें रजिस्ट्रेशन नंबर। इसको मैं यहाँ से स्क्रीनशॉट क्लिक कर लेता हूँ, इसका आप लिख भी लेंगे। तो यहाँ पर ये हमारा है ऑलरेडी फिल है। अब हम यहाँ पर पासवर्ड फिल करते हैं, फ़ोटो और सिग्नेचर आपका अपलोड होगा। तो यहाँ से बड़े ही ध्यान से आपने करना है, मैं आपको बार बार ये बोल रहा हूँ, गलती मत करिएगा। अब जो हमने पासवर्ड सेट किया था वो पासवर्ड यहाँ पर फिल करेंगे। कैप्चा जैसे फिल किया था, सॉरी यहाँ पर दिया गया है वैसे ही आप लिखेंगे कैपिटल्स में और नीचे सबमिट पे क्लिक कर देंगे। इनकोरेक्ट कोड, कोड इनकोरेक्ट है, फिर से फिल करते हैं। कोड नहीं समझ लग रहा, आप यहाँ से रिफ्रेश कर सकते हैं। कोड हमने फिर से फिल किया, सबमिट किया, तो यहाँ पर reference number is not registered. तो यहाँ पर एक बार देख लेते हैं, ये रेफरेंस नंबर है, इसको मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ, यहाँ पर पेस्ट कर लेता हूँ और यहाँ से पासवर्ड हम फिर से लगा लेते हैं एक बार, और फिर से हम कैप्चा लगा देते हैं यहाँ पर। तो ये चीज़ें अगर आपका नहीं कोई भी प्रॉब्लम हो तो कैप्चा वगैरह पासवर्ड वगैरह फिल करके आप फिर से लॉगिन कर सकते हैं। तो ये देखिए लॉगिन यहाँ पर हो गया, पासवर्ड मैं सेव कर लेता हूँ। अब फ़ोटो और सिग्नेचर का साइज़ ये देखिए टेन टू फोर्टी के बी के बीच में दिया है। तो हम सबसे पहले फ़ोटो अपलोड करते हैं, जिसमें भी आपकी फ़ोटो अवेलेबल है उस पर्टिकुलर आप वहाँ चले जाइए। फ़ोटो का साइज़ देखते हैं कितना इसमें साइज़ ठीक है, चूज़ कर ली और यहाँ से सिग्नेचर चूज़ करने हैं तो यहाँ से सिग्नेचर चूज़ करके यहाँ पर जो कैप्चा दिया गया है you can fill that particular captcha.
तो यहाँ से हम कैप्चा चूज़ कर लेते हैं और यहाँ से सबमिशन कर लेते हैं। After submission candidate photo upload हो गई है और यहाँ पर एक बार फिर से देखते हैं, यहाँ पर एरर आ गया, सिग्नेचर का शायद एरर आ गया। एक बार देख लेते हैं, फ़ोटो हो गया, सिग्नेचर का साइज़ देख लेते हैं ठीक है या ज़्यादा है। सिग्नेचर यहाँ से देखिए आपने अपलोड कैसे करने हैं, यहाँ पर एक मिस्टेक हो गई। चूज़ फाइल पर जाएंगे आप, सबसे पहले फ़ोटो को चूज़ करेंगे देन अपलोड करेंगे। मैंने डायरेक्ट ही कर दिया इसलिए नहीं हुआ। फिर से चूज़ फाइल पर जाएंगे, सिग्नेचर चूज़ करेंगे, अपलोड करेंगे। ऐसे आपने वन बाय वन करना है। सिग्नेचर का साइज़ ज़्यादा है तो हम सिग्नेचर और चूज़ कर लेते हैं। तो अगर आपका सिग्नेचर वगैरह का साइज़ सेट नहीं होगा या इन डिटेल्स का साइज़ सेट नहीं होगा तो उसमें एरर आएगा, जैसे अभी हमारे सामने एरर आया। तो हम यहाँ से चलिए और सिग्नेचर चूज़ कर लेते हैं। तो सिग्नेचर वगैरह जो भी है अगर आपका प्रॉपर नहीं हुए तो आपका एरर आएगा, जैसे अभी आपके सामने एरर शो हुआ था। तो मुझे और यहाँ सिग्नेचर देखते हैं कितने साइज़ के, या this one is good, select करके अपलोड कर दीजिए। ये सिग्नेचर हो गया। उसके बाद आपने ये कैप्चा फिल करना है। तो जैसा कैप्चा दिया गया है सेम ऐसे ही आपने ये कैप्चा फिल करना है और यहाँ पे सबमिट पर क्लिक कर दीजिए। ये देखिए सब कुछ डन हो गया, हमारी जो रजिस्ट्रेशन है वो सक्सेसफुल हो गई है। अब यहाँ पर हम चालान प्रिंट करेंगे, तो इसको क्लिक कर लीजिए, तो इसका प्रिंट आउट कर लीजिए, एक चालान आपके पास रहेगा। ये देखिए बैंक कॉपी बैंक वाले रख लेंगे, PPSC कॉपी आप अपने पास रखेंगे फॉर फ्यूचर सबमिशन जब आपकी काउंसलिंग वगैरह होगी, और एप्लीकेंट कॉपी आपके पास रहेगी जब आपसे जब आप जाएंगे तो वहाँ पर फ़ीस का प्रूफ होता है तो ये आप वहाँ पर शो कर देंगे। तो फ्रेंड्स ये था पूरा process that how you can fill grade A principal posts. तो ये पोस्टों का पूरा प्रोसेस मैंने आपको बता दिया, इंक्लूडिंग क्या क्या मिस्टेक्स हो सकती हैं जिसके कारण आपका फॉर्म सबमिशन नहीं होगा वो भी मैंने आपको बता दिया, फ़ोटो सिग्नेचर का साइज़ क्या है और जो भी इंपॉर्टेंट टर्म्स और कंडीशंस थी वो मैंने आपको बताई दी हैं। इसके रिगार्डिंग और कोई भी किसी भी तरह का प्रॉब्लम आप फेस करते हैं तो हमें व्हाट्सएप पे मैसेज करके अपनी प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन ले सकते हैं। So thank you friends watching this video and for your valuable time.